नमस्ते, मेरा नाम डेविड है और आप The Lallantop देख रहे हैं। रविवार 13 दिसंबर किसान आंदोलन का 18वां दिन। किसानों ने कुछ जगहों पर ट्रैक्टर मार्च निकाला। दिल्ली जयपुर हाईवे बंद करने की चेतावनी किसानों ने दी थी। इसके बाद हाईवे पर जाम जैसी स्थिति बनी रही। किसान नेताओं ने आगे के आंदोलन को लेकर अपनी रणनीति स्पष्ट की। वहीं सरकार में भी हलचल देखने को मिली। 18वें दिन क्या कुछ हुआ जानते हैं। दिल्ली के सिंघु बॉर्डर पर किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कहा कि प्रदर्शन कर रहे किसान सोमवार 14 दिसंबर को सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक एक दिवसीय भूख हड़ताल पर रहेंगे। इसके अलावा सभी जिला मुख्यालयों पर धरना प्रदर्शन किए जाएंगे। किसान नेता शिव कुमार कक्का ने कहा, हमारा रुख स्पष्ट है, हम चाहते हैं कि तीनों कृषि कानूनों को निरस्त किया जाए। इस आंदोलन में भाग लेने वाले सभी किसान यूनियन एक साथ हैं। भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा, हमें नजर रखने की जरूरत है ताकि कोई गलत तत्व हमारे बीच ना हो। हमारे सभी युवाओं को सतर्क रहने की जरूरत है। अगर सरकार बात करना चाहती है तो हम एक समिति गठित करेंगे और आगे का निर्णय लेंगे। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर लगातार किसान संगठनों से मुलाकात कर रहे हैं। शनिवार 12 दिसंबर को वो हरियाणा के किसान नेताओं से मिले थे और 13 को उन्होंने उत्तराखंड के किसान प्रतिनिधि मंडल से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी और उत्तराखंड के शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे भी मौजूद थे। इस किसान प्रतिनिधि मंडल ने भी नए कृषि कानूनों का समर्थन किया। बैठक के बाद तोमर ने कहा, आज उत्तराखंड के किसानों ने मुझसे मुलाकात की और कृषि कानूनों का समर्थन किया। मैं उन किसानों का धन्यवाद करना चाहूंगा जिन्होंने कानूनों को समझा, सपोर्ट किया और इस पर अपने विचार रखे। इस मुलाकात पर प्रदर्शन कर रहे किसान संगठन के नेताओं ने नाखुशी जाहिर की। सिंघु बॉर्डर पर मीडिया से बात करते हुए किसान नेता जसबीर सिंह ने कहा, उत्तराखंड के एक नेता अपने साथ कुछ लोगों को लेकर कृषि मंत्री से मिले। इनमें से 90 लोगों का किसानी से कोई वास्ता नहीं है। 10 लोग ऐसे हैं जो दूसरे काम भी करते हैं, मोरंग के ठेके हैं उनके पास। खास बात यह है कि ढूंढ कर सिखों को लाया गया, दिखाने के लिए कि सिख हमारे साथ हैं। इनमें से कोई किसान नहीं था। वहीं दिल्ली में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और सोम प्रकाश ने गृह मंत्री अमित शाह के साथ उनके आवास पर मुलाकात की। इस मुलाकात में किसानों के मुद्दों पर बातचीत हुई। इससे पहले शाह ने पंजाब के बीजेपी नेताओं से मुलाकात की। इस मीटिंग में केंद्रीय वाणिज्य मंत्री सोम प्रकाश, अश्विनी शर्मा समेत कई बीजेपी नेता मौजूद रहे। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि जो लोग विरोध कर रहे हैं वो केवल विरोध करने के लिए ही ऐसा कर रहे हैं। उन्होंने खुद ही अब पहले इन सुधारों की आवश्यकता को पहचाना था। हम लोगों को जागरूक करेंगे और किसानों के लिए कृषि कानून कैसे फायदेमंद होंगे इसके बारे में बताएंगे। एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कहा कि अगर भारत को तोड़ने वाले टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग किसान आंदोलन की आड़ लेकर आंदोलन के कंधे से गोली चलाएंगे तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। वहीं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने किसानों के समर्थन में एक दिन के उपवास का ऐलान किया। उन्होंने देश की जनता से भी किसानों के समर्थन में सोमवार को उपवास करने की अपील की। उन्होंने आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों से भी उपवास रखने की अपील की।
किसान आंदोलन से जुड़ा जो भी अपडेट होगा लल्लन टॉप आपको बताता रहेगा। ये स्टोरी लिखी थी हमारे साथी वरुण ने। अगर इस वीडियो को आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए और अब तक आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड करिए। Thank you.